दो कर दो बताना। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। मैं हूं रंजन राज, स्वागत करता हूं आपका। उम्मीद करता हूं आप सभी बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी जो तैयारी है वो बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी। तो जल्दी से एक बार सभी लोग जुड़ जाएंगे और आज का जो हमारा टॉपिक है फ्यूल इंजेक्शन और जो Firing Order Of Engine है उसको हम लोग पढ़ेंगे। तो जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, सभी को राम राम। जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ जाएं और फिर उसके बाद हम लोग अपनी क्लास को शुरू करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल भाई, आ, आ चुके हैं परमार जी, हम बिल्कुल आ चुके हैं। गुड इवनिंग सभी को राम राम। आ, Balbir, Pankaj, Ranjeet, Vishnu, it's me, Saurabh, Neem Chaudhary, Roshan, Deepak, ठीक है, विष्णु, धीरज, राजेश, तो काफ़ी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो जल्दी से एक बार आप वीडियो को और भी अगर आपके कोई ग्रुप्स वगैरह हो प्रिपरेशन करने के तो वहाँ पे शेयर कर दीजिए और फिर हम लोग अपनी क्लास को शुरू करते हैं। सभी को गुड इवनिंग, सभी को एक साथ गुड इवनिंग, ठीक है। चलिए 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 जल्दी से <laughs> जल्दी से जल्दी से एक बार हम लोग क्लास को अपने शुरू करेंगे। तो देखिए आज का टॉपिक आपको पता ही है, हम लोग पढ़ने वाले हैं Fuel Injector के बारे में और समय थोड़ा सा बचेगा तो लास्ट में मैं आपको फायरिंग आर्डर भी बता दूंगा, ठीक है। लास्ट में मैं आपको क्या बता दूंगा, फायरिंग आर्डर भी बता दूंगा, जहां से प्रश्न ज़्यादा बनते नहीं हैं, बस आपको जानकारी के लिए फायरिंग आर्डर को समझना है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अपना टॉपिक शुरू करेंगे Fuel Injector का। जैसा कि मैंने आपको जैसा कि मैंने आपको जब फ्यूल फीड सिस्टम का पहला लेक्चर पढ़ाया था, पहला लेक्चर पढ़ाया था तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं। तो वहाँ पे आपको पता है, यहाँ पे मैंने आपको बताया था सबसे लास्ट में हमारा क्या होता है, पहले क्या होता है, एफआईपी होता है, एफआईपी, और उसके बाद हमारा क्या होता है, यहाँ पर Fuel Injector लगा होता है, ठीक है। इस तरीके से कुछ कुछ हमारा Fuel Injector होता है। तो प्रश्न यहीं से बनता है कि जो फ्यूल फीड सिस्टम की लाइन होती है उसका सबसे जो अंतिम भाग होता है, अंतिम भाग होता है वो क्या होता है, तो आप क्या बताओगे, सबसे आप यहाँ पे लिख लो फ्यूल फीड लाइन का, फ्यूल फीड लाइन का, लाइन का सबसे अंतिम भाग, सबसे अंतिम भाग क्या होता है भैया, अंतिम भाग सबसे होता है इंजेक्टर या Fuel Injector, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान से समझिए कैसे काम करता है, बहुत ही सिंपल भाषा में मैं आपको समझाने वाला हूँ। जो Fuel Injector है हमारा, यानी कि किस सिद्धांत पर, अभी वर्किंग तो हम लोग अलग से पढ़ेंगे फिगर के माध्यम से, किस सिद्धांत पर काम करता है उसको मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। तो आपको एक फार्मूला पता होगा, प्रेशर इक्वल टू क्या होता है हमारा, प्रेशर इक्वल टू क्या होता है? फोर्स अपान एरिया। क्या होता है भैया? फोर्स अपान एरिया, यानी कि बल बटे बल बटे क्षेत्रफल। ठीक है, ये फार्मूला सभी को पता होगा कि जो हमारा प्रेशर का फार्मूला होता है वो क्या होता है? फोर्स अपान एरिया होता है। अब मैं अगर आपसे कहूं इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? Pressure inversely proportional to one upon area. यानी कि यहां पे आप समझिए, अगर आप क्या करेंगे, अगर आप क्या करेंगे, एरिया को कम करेंगे। ध्यान से समझो भैया, अगर आप क्या करोगे, एरिया को कम करोगे, एरिया को कम करोगे तो प्रेशर हमारा क्या होगा? इंक्रीज होगा। प्रेशर हमारा क्या होगा? इंक्रीज होगा। एग्जाम्पल के रूप में आप क्या लिखोगे? एग्जाम्पल के रूप में आप लिखोगे घर का पाइप। ठीक है, अब मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि जब आप छोटे बालक रहे होंगे तो आपने फूल वगैरह की घर पे सिंचाई की होगी या होली वगैरह खेली होगी, तो आप क्या करते हैं, जो पाइप से पानी निकलता है उसको ज़्यादा दूर तक भेजने के लिए और उसको फव्वारे के रूप में बदलने के लिए क्या करते हो, उसको आगे के मुंह को, उसके आगे के मुंह को क्या कर देते हो, थोड़ा सा दबा देते हो। जैसे कि मान लीजिए ये था आपके पास पाइप, सिंपल पाइप प्लास्टिक का जो आप लोग घर में यूज करते हो, जिससे पानी आप दे निकलता है, फूलों को पानी देते हो या कुछ भी कूलर में पानी भरते हो। और अगर हम क्या करें, मान लीजिए सिंपल पाइप है, इसका कुछ ना कुछ क्या रहा होगा, पहले एरिया रहा होगा। फिर अगर आपको पानी को दूर तक भेजना है या पानी को एटोमाइज करना है, यानी कि फव्वारे के रूप में बदलना है, तो आप क्या करोगे, इस पाइप के आधे मुंह को हाथ से दबा दोगे तो पानी हमारा क्या होगा, ज़्यादा डिस्टेंस तक जाएगा, ज़्यादा डिस्टेंस तक जाएगा। और कैसा जाएगा, फव्वारे के रूप में। कैसे, किसमें बदल जाएगा, फव्वारे के रूप में, फव्वारे के रूप में। ठीक हमारा यही काम करता है नोजल, और नोजल का एक भाग, सॉरी, ठीक यही काम करता है हमारा इंजेक्टर, और इंजेक्टर का एक भाग होता है नोजल, जो कि जिसका, जो क्या करता है, आने वाला जो ईंधन है, आने वाला जो डीजल है, उसका एरिया कम करके प्रेशर को क्या कर देता है, बढ़ा देता है, जिससे हमारा जो डीजल है वो कंबस्टन चैम्बर में स्प्रे के फॉर्म में अत्यधिक प्रेशर से क्या होता है, जाता है। हाँ, गाड़ी वाश करते समय फव्वारा, वैसा ही। ठीक है, सिद्धांत क्या है आपको समझ में आया? एरिया को कम किया, प्रेशर को इंक्रीज किया। नॉर्मल जो सिंपल सबसे बेसिक सिद्धांत है वो जो, जो हमारा Fuel Injector है उसका जो बेसिक सिद्धांत है वो यही है। ये समझ में आया कि नहीं? चलिए, अब अगर ये समझ में आ गया तो Fuel Injector के बाकी चीजें इससे रिलेटेड देख लेते हैं और फिर हम लोग इसके बाद इसकी कार्यविधि को समझते हैं। तो पहला देखिए, fuel injector, fuel injection system का क्या होता है, सबसे अंतिम भाग होता है। ये प्रश्न आपसे पूछेगा कि जो हमारा फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है या फ्यूल फीड सिस्टम है उसका सबसे अंतिम भाग कौन होगा? सबसे अंतिम भाग होगा हमारा Fuel Injector.
दूसरा पॉइंट क्या है, कंप्रेशन स्ट्रोक के अंत में जब पिस्टन टीडीसी पर पहुंचने वाला होता है उस समय Fuel Injector द्वारा इंजन सिलेंडर में डीजल का स्प्रे किया जाता है। ये सभी को पता है कि जब हमारा संपीड़न स्ट्रोक के अंत में पिस्टन टीडीसी पर पहुंचने वाला होगा उसी समय हमारा क्या होगा, डीजल का स्प्रे होगा इंजेक्टर द्वारा सिलेंडर के अंदर या कंबस्टन चैम्बर के अंदर। अब एक दो जो महत्वपूर्ण कार्य है वो लिख लीजिए। Fuel Injector जो कार्य है वो आप लिख लीजिए, सारी चीज़ों का आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे और अपनी नोट्स में इसको लिख लेंगे। तो पहला कार्य क्या है भैया, फ्यूल को एटोमाइज करना। एटोमाइज करना कई बार मैं आपको बता चुका हूं, बहुत ही छोटे-छोटे कणों के रूप में तोड़ना, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे, लिख लोगे छोटे-छोटे छोटे-छोटे कणों में तोड़ना, ठीक है। अगला पॉइंट क्या हो जाएगा, डीजल को कंबस्टन चैम्बर में अच्छी तरह फैलाना, ठीक है, जिस, जिससे क्या हो, डीजल का यूनिफॉर्म जो यूनिफॉर्म दहन हो सके, यानी कि एक समान रूप से डीजल क्या हो सके, जल सके। तीसरा पॉइंट है आपका डीजल का स्प्रे ठीक समय पर शुरू एवं बंद करना, यानी कि जब हमारा पिस्टन टीडीसी पर पहुंचने वाला हो तो जो एक टाइमिंग होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया था टीडीसी पर पहुंचने से 15 डिग्री पहले, 15 डिग्री पहले, ठीक है, इंजन के हिसाब से या इंजन के स्पीड के हिसाब से ये टाइमिंग क्या हो सकती है, अलग-अलग हो सकती है, ठीक है। तो जी जो टाइमिंग हमको रिक्वायर्ड है उस टाइमिंग पर क्या करना, उस टाइमिंग पर डीजल इंजन, डीजल का स्प्रे कराना कहां पर, कंबस्टन चैम्बर में, ठीक है। चलिए चलिए अब ये चीज आपको समझ में आ गई कि नहीं। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, अब हम लोग समझेंगे इसकी कार्यविधि को। बहुत ही सिंपल कार्यविधि है, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगी। तो ये फिगर है, नहीं समझ में आ रहा होगा तो थोड़ा आप इसको हाई क्वालिटी में कर लीजिएगा, सारी चीजें आपको समझ में आएंगी। यहाँ पे लगा होता है हमारा लॉक नट, ठीक है, लॉक नट होता है। जो हमारा बी वाला होता है ये होता है समंजन स्क्रू। ये क्या होता है भैया, समंजन स्क्रू, ठीक है, जिसे हम लोग इंग्लिश में क्या बोलेंगे, एडजस्टिंग स्क्रू, एडजस्टिंग स्क्रू, ठीक है। ये वाला जो हमारा पार्ट होता है ये होता है ओवरफ्लो लाइन का, ओवरफ्लो लाइन का, ठीक है। और जो यहां से हमारा क्या होता है, यहां से हमारा जो डीजल है वो अंदर आता है। तो आप यहां पे लिख लोगे डीजल प्रवेश, डीजल यहाँ से क्या होता है, डीजल हमारा प्रवेश करता है। अब जो कुछ महत्वपूर्ण पार्ट है उसको हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये वाला जो पार्ट है इसको हम लोग बोलते हैं स्टेम, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है इसे हम लोग बोलते हैं वाल्व, ठीक है, वाल्व, या इसे हम लोग बोलते हैं नीडल, ठीक है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, नीडल, ठीक है। और जिस पे ये नीडल बैठी रहती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं सीट, ठीक है, या वाल्व सीट आप इसे बोल सकते हैं, वाल्व सीट, ठीक है। और ये हमारा जो लास्ट में छिद्र बना होता है वो यहाँ पे होता है, उसको हम लोग बोलते हैं नोजल, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या लगा होता है, एक नोजल। तो आप यहाँ पे लिखोगे, कार्यविधि मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे कुछ लिखोगे, तो आप यहाँ पे लिखोगे इंजेक्टर का, इंजेक्टर का सबसे, सबसे महत्वपूर्ण भाग, सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा होता है भैया, नोजल होता है, नोजल होता है। अब नाजल क्या होता है, तो जो मैंने आपको शुरू में कार्य सिद्धांत समझाया उसी पर नाजल काम करता है। तो नाजल देखिए मुख्यतः जो प्रयोग किया जाता है वो दो तरह का होता है। पहला होता है कन्वर्जेंट, आपको लिखना नहीं है, बस आप इसके फिगर को समझ लीजिए कैसे काम करता है इस तरीके का। और दूसरा होता है डाइवर्जेंट, ठीक है, लिखना हो तो आप अपने कॉपी में लिख सकते हैं इस तरीके का। एक होता है कन्वर्जेंट नोजल, ठीक है, लिख भी देता हूँ कन्वर्जेंट नोजल, और दूसरा होता है ये वाला डाइवर्जेंट, डाइवर्जेंट नोजल, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको क्या बताया, एरिया वाला, एरिया वाला आपको बताया सिस्टम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे पहले क्या था एरिया, यहाँ पे पहले एरिया क्या था भैया, ज़्यादा था। मान लेता हूँ यहाँ पे आपका पहले एरिया क्या था, ए था, कैपिटल ए, लेकिन यहाँ पर एरिया कितना हो गया, कम हो गया, और कितना हो गया, स्मॉल ए। तो ठीक वही चीज़ है, पहले क्षेत्रफल ज़्यादा, हालांकि नोजल कई तरीके से काम कर सकता है, इसमें बहुत चीज़ों को यूज होता है, लेकिन सिंपल आप इतना समझिए, जब एरिया कम होगा प्रेशर ज़्यादा होगा हमारा, ठीक है, प्रेशर जब ज़्यादा होगा तो हमारा जो फ्यूल है वो अच्छे से एटोमाइज होगा। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, पहले एरिया ज़्यादा है लेकिन फिर यहाँ पे एरिया कम है, ठीक है, फिर यहाँ पे एरिया ज़्यादा है। तो पहले कुल मिला के क्या हो रहा है, एरिया कम हो रहा है। तो ये हमारा होता है कन्वर्जेंट नोजल और ये वाला होता है हमारा डाइवर्जेंट नोजल। तो नोजल में लिखेंगे आप, यहाँ पे नोजल में लिखेंगे नोजल का उपयोग, नोजल का उपयोग द्रव या गैस, ठीक है, द्रव या गैस के प्रवाह की दर, प्रवाह की दर या स्पीड या दाब या दिशा, दिशा कंट्रोल करने के लिए, दिशा कंट्रोल करने के लिए, लिए किया जाता है, किया जाता है। ठीक है, तो नोजल आपको समझ में आया कि नहीं भैया? नोजल आपको समझ में आया कि नहीं? इसी सिद्धांत पर जो मैंने आपको अभी पहले बताया था, एरिया कम प्रेशर ज़्यादा फ्यूल एटोमाइज। तो नोजल का उपयोग कहाँ पे होगा? द्रव या गैस के प्रवाह की दर को या स्पीड को या दाब को या दिशा को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। और यहीं पर नीचे हमारा क्या लगा होता है? यहीं पर नीचे हमारा क्या लगा होता है? नाजल लगा होता है। अब देखिए इसकी कार्यप्रणाली को समझिए। यहाँ पे जो वाल्व होता है या जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, नोजल नीडल या स्पिंडल भी बोलते हैं। आप यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे ये जो वाला पार्ट होता है, सुई की तरह एक पार्ट ये जो आपको दिख रहा है, इसे हम लोग क्या बोलेंगे, नोजल नीडल या स्पिंडल बोलते हैं। ठीक है, नोजल नीडल या स्पिंडल। ठीक है, वाल्व को आप हटा लीजिए यहाँ से, नोजल नीडल बोलते हैं या स्पिंडल इसको बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए हमारा जो ये इंजेक्टर लगा होगा कहाँ पे लगा होगा भैया, एफआईपी के बाद लगा होगा। और एफआईपी जब मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था एफआईपी क्या काम करता है, दाब जनरेट करने का काम करता है, यानी कि हाई प्रेशर आधुनिक गाड़ियों में 2000 बार तक, ठीक है, 35 बार से लेकर, एक लड़का बोला था कि 35 बार नहीं होगा, तो भाई जो बहुत छोटा इंजन होगा उसमें 35 बार भी हो सकता है। तो हाई प्रेशर क्या करता है, एफआईपी जनरेट करने का काम करता है। और जब एफआईपी से होता हुआ, एफआईपी से होता हुआ हमारा फ्यूल जो है, एफआईपी से होता हुआ हमारा फ्यूल जब इस पाइप से ऐसे आएगा तो ये क्या करेगा, जो यहाँ पे नोजल नीडल या स्पिंडल लगा हुआ है इसको क्या करेगा, ऊपर की तरफ उठाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दाब ज़्यादा है और यहाँ पे स्प्रिंग लगी हुई है, यानी कि ये क्या हो, ये जो हमारा नोजल नीडल या स्पिंडल लगी हुई है ये क्या हो सकती है, अप डाउन हो सकती है। कैसे? जब हम इस पे क्या लगाएं, प्रेशर लगाएं, और यहाँ से जो डीजल आ रहा है, यहाँ से जो डीजल आ रहा है एफआईपी द्वारा, उसमें क्या है, दाब बहुत ज़्यादा है। तो ये वो क्या काम करता है, वो हमारा काम करता है इस नोजल नीडल या स्पिंडल को ऊपर की तरफ प्रेस करता है इस स्प्रिंग के विरुद्ध। ठीक है, कैसे प्रेस करता है, इस स्प्रिंग के विरुद्ध प्रेस करता है। और हमारा जब ये नोजल का होल है, ठीक है, वो क्या होता है, ओपन हो जाता है और हमारा जो डीजल है वो कंबस्टन चैम्बर या सिलेंडर में आ जाता है।
ठीक है, अब देखिए नोजल कैसे जो Fuel Injector है वो कैसे दाब बढ़ाएगा। देखिए यहाँ से तो हमारा फ्यूल आया, उसमें कुछ ना कुछ दाब था, यहाँ से क्या हुई, हमारी नोजल नीडल ऊपर उठी, फिर यहाँ पे आगे क्या लगा होता है, नोजल लगा होता है, और नोजल भी इस तरीके से जब एरिया हमारा कम होगा तो प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है, उस तरीके से क्या करता है नोजल भी जो हमारा लगा होता है Fuel Injector में, वो भी थोड़ा बहुत दाब को बढ़ाने का प्रयास करता है, दाब को बढ़ाता है। और यहाँ पर क्या होता है, जो हमारा फ्यूल है, हमारा क्या है, जो फ्यूल है वो स्प्रे यहाँ पर होता है। ठीक है, तो ये कार्यप्रणाली समझ में आई कि नहीं, एक पॉइंट यहाँ पे और लिख लीजिएगा इस तरीके से कि इंजेक्टर को चलाने के लिए, इंजेक्टर को चलाने के लिए कैम शाफ्ट, कैम शाफ्ट का भी प्रयोग, प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यानी कि जब इस तरीके से या छोटे इंजन में यहाँ पर तो डायरेक्ट प्रेशर आएगा, हमारा स्पिंडल है जो ऊपर उठ जाएगा और हमारा डीजल जो है वो आ जाएगा, लेकिन छोटे इंजन या कुछ तरह के इंजन होते हैं उसमें इंजेक्टर को चलाने के लिए कैम शाफ्ट का भी प्रयोग किया जाता है। सर नोजल का टाइप हिंदी में बताए प्लीज़। ठीक है, मैं टाइप बताऊंगा भाई, अब हिंदी का तो थोड़ा सा नहीं पता, देख लेता हूँ। ठीक है, मैं हिंदी में बताने का प्रयास करूँगा। ठीक है, यदि टाइमिंग ना मिलाया जाए तो क्या होगा? टाइमिंग नहीं मिलाओगे भाई तो संपीड़न स्ट्रोक के अंत में होना चाहिए डीजल का जो स्प्रे है, और जब आप टाइमिंग नहीं मिलाओगे तो सक्शन में ही हो जाएगा, तो क्या उसका कुछ यूज है? क्या हमारा इंजन सही से प्रॉपर वर्क कर पाएगा? और ये, ये टाइमिंग मिलाने के लिए हम लोग एक डायग्राम उपयोग करते हैं, उस डायग्राम को कहते हैं वाल्व टाइमिंग डायग्राम, शॉर्ट में उसको बोलते हैं वीटीडी। ठीक है, ये हमारा उस डायग्राम यानी कि टाइमिंग को मिलाने के लिए एक डायग्राम को उपयोग करते हैं, उसमें सब कुछ मेंशन होता है कि कितने डिग्री पर हमको कौन सा चीज़ सेट करना है, जिससे उतने ही डिग्री पर हमारा सक्शन होगा क्रैंक शाफ्ट के, क्रैंक शाफ्ट के उतने ही डिग्री पर हमारा सक्शन होगा, कंप्रेशन होगा, एक्सपेंशन होगा, एग्जॉस्ट होगा। तो वीटीडी कहते हैं, वाल्व टाइमिंग डायग्राम कहते हैं, वो आपको पढ़ना नहीं। ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई, मैं बता दूंगा, निखिल गुलिया जी मैं बता दूंगा, बिल्कुल बता दूंगा। चलिए, तो ये बताइए, ये समझ में आया कि नहीं आपको? अब यहाँ पे देखिए जो समंजन स्क्रू लगा होता है इसका क्या काम है। समंजन स्क्रू क्या है? ये स्प्रिंग है हमारी। अगर आपने इस एडजस्टिंग स्क्रू को टाइट कर दिया, यानी कि स्प्रिंग हम, हमारी क्या होगी, इस हमारा जो नोजल नीडल है इस पर ज़्यादा दबाव डालेगी, तो इसको ऊपर उठाने के लिए हमको ज़्यादा प्रेशर देना पड़ेगा। तो ये क्या काम करता है, अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा जो डीजल इंजेक्ट हो रहा है उसका प्रेशर और बढ़ जाए, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एडजस्टिंग स्क्रू की सहायता से इस नोजल नीडल को कस देंगे, जिससे क्या होगा, स्प्रिंग इस पर और दबाव डालेगी। तो इस नोजल नीडल को उठाने के लिए और प्रेशर हमको चाहिए होगा। तो फिर जब और प्रेशर चाहिए होगा तो डीजल क्या होगा, ज़्यादा प्रेशर से सिलेंडर के अंदर जाएगा। और अगर इसको ढीला कर देंगे तो स्प्रिंग यहाँ लूज हो जाएगी, यहाँ से जो ऑयल आएगा आसानी से इस नोजल नीडल को ऊपर उठा देगा और आसानी से हमारा स्प्रे हो जाएगा कम प्रेशर पर। इस तरीके से हमारा काम करता है। हाँ तो भाई क्यों खोल लिए हिंदुस्तानी भाई, क्यों खोल लिए अपनी बाइक का ब्रेक? खोलने की ज़रूरत नहीं है। बस यार मैं आपको ये भी एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, क्योंकि जो चीज़ आएगा एग्जाम में आप उसको पढ़िए, बाकी अगर फालतू की चीज़ें आप पढ़ते हैं तो ना उसका कुछ अर्थ निकलेगा ना आपका सिलेक्शन होगा। तो इस बात का ध्यान रखिए कि जो आपके सिलेबस में है, क्योंकि दो ही महीने का समय है, दो ही महीने का समय है, तो जो आपके सिलेबस में है बस फोकस करके उसकी पढ़ाई कर लीजिए, बस आपको और कुछ करना ही नहीं, सिंपल सी बात है। ठीक है, चलिए लेने दो भाई, स्क्रीनशॉट ले लो। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। ठीक है, चलिए चलिए अब हम लोग बढ़ेंगे। कार्यविधि आपको समझ में आ गई। ये देखिए जो रियल में गूगल वाला इमेज है, बच्चे कहते हैं गूगल वाला इमेज दिखाओ, तो ये है गूगल वाला इमेज। अगर आपको इसमें कुछ समझ में नहीं आएगा इसलिए मैं इसको नहीं दिखाता हूँ। तो ये देखिए इस तरीके का हमारा कुछ नोजल होता है। ठीक है, ये यहाँ पे देखिए जो दिखाया गया है ये पिंटल टाइप नोजल है। अभी इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि क्या इसका काम होता है और इसको क्यों हम लोग यूज करते हैं। ठीक है, चलिए चलिए भाई बता दूंगा, बता दूंगा। चलिए ये देखिए ये भी है, ये दूसरे तरह का नोजल है। रियल में देखने में जो नोजल होता है कुछ ऐसा दिखता है। तो क्या आप इससे इसकी वर्किंग समझ पाओगे? अगर मैं ये वाला फिगर शुरू में ही आपको दिखाऊंगा तो क्या आप कैसे काम करता है ये समझ पाओगे? नहीं समझ पाओगे। इसलिए वो जो किताब में फिगर होता है या जो क्रॉस सेक्शन होता है उस आ, किसी भी चीज़ का, चीज़ें उसी से समझ में आती हैं। ठीक है, चलिए नोजल में टिकरी होती है उसको क्या बोलते हैं भाई? टिकारी हमको नहीं पता यार। ठीक है, तो ये चलिए आगे बढ़ते हैं। नोजल, Fuel Injector नोजल के प्रकार। अब यानी कि जो Fuel Injector तो एक ही रहेगा, ठीक है, बस उसका हम नोजल हम लोग बदलते जाएंगे। तो नोजल कितने प्रकार का होता है, आ, किसी बुक में एक दो प्रश्न दिया भी है उससे, तो इसके टाइप को आप पढ़ लीजिए। तो पहला जो हमारा टाइप है, पहला हमारा जो Fuel Injector में जो नोजल प्रयोग होते हैं उसका जो पहला टाइप है वो है सिंगल होल नोजल।
अब नाम से ही जैसा कि स्पष्ट है, इसमें क्या होगा, इसमें एक ही छिद्र होगा। इस नोजल में क्या होगा, इसमें एक ही छिद्र होगा। अब मैं आपसे कहूं इसमें जो महत्वपूर्ण पॉइंट है उसको लिखिए। इसका जो होल साइज होगा, एक ही होल रहेगा तो इसका जो होल साइज रहेगा वो कितना रहेगा भैया, वो रहेगा 0.2 mm। कितना रहेगा, 0.2 mm रहेगा। इसका जो स्प्रे एंगल होता है, स्प्रे एंगल होता है, स्प्रे एंगल होता है लगभग 15 डिग्री के आसपास होता है। कितना होता है, 15 डिग्री के आसपास होता है। और मैं आपसे कहूं इसका प्रेशर बता दो भैया, प्रेशर कितना होगा, तो प्रेशर होता है 100 से 120 बार का जो प्रेशर है ये जनरेट करता है। कौन, सिंगल होल नोजल। ठीक है, कैसे बनेंगे अभी लास्ट में क्वेश्चन बना, लास्ट में क्वेश्चन जब करवाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। ठीक है, चलिए चलिए अब यहाँ पे सिंगल होल नोजल हो गया। अब जो अगला टॉपिक है, अगला जो दूसरा नोजल है वो है मल्टी होल नोजल। दूसरा जो नोजल है वो क्या है, मल्टी होल नोजल। ठीक है, इसमें क्या होता है, एक से आठ छिद्र होते हैं। किसी किसी बुक में आपको क्या मिलेगा, एक से आठ छिद्र मिलेंगे, और किसी किसी बुक में आपको क्या मिलेगा, चार से अट्ठारह छिद्र मिलेंगे। ठीक है, तो दोनों मैं पढ़ा दे रहा हूं भाई, नहीं तो बाद में कहोगे, बाद में कहोगे कि आपने गलत बताया है। तो ये एक से अट्ठारह वाला मुझे ज़्यादा करेक्ट लगता है, तो आप भी इसी को क्या मानेंगे, इसी को करेक्ट मानेंगे। किसको करेक्ट मानेंगे, एक से आठ वाले को करेक्ट मानेंगे। ठीक है, अगर हम लोग बात करें स्प्रे एंगल की, किसकी बात करें भैया, स्प्रे एंगल की बात करें तो कितना होता है, 20 से 45 डिग्री होता है। और जो प्रेशर होता है वो कितना होता है, 180 बार से अधिक। 180 बार से अधिक का क्या है, ये जो प्रेशर है वो जनरेट करता है। कौन सा, हमारा मल्टी होल नोजल। ठीक है, अब मल्टी होल नोजल का मतलब क्या भैया, इसमें कई छिद्र होंगे, जिससे क्या होगा, जिससे डीजल का स्प्रे सिलेंडर के अंदर होगा। इसमें क्या होगा, इसमें कई छिद्र होंगे, जिससे क्या होगा, डीजल का जो स्प्रे है वो सिलेंडर के अंदर इस तरीके से होगा। ठीक है, अब तीसरे की बात करें, तीसरे की बात करें तो तीसरा क्या है हमारा, तीसरा है हमारा पिंटल नोजल। पिंटल नोजल। अब देखिए इसकी जो स्टेम होती है या वाल्व नीडल होती है उसकी लंबाई क्या होती है, कुछ अधिक होती है। तो आप इसमें लिखेंगे इसके, ठीक है, इसकी नीडल की लंबाई, नीडल की लंबाई कुछ अधिक होती है, अधिक होती है, जो क्या होती है, जो पिंटल के आकार की होती है, पिंटल के आकार की होती है, ठीक है। इसे हम लोग एक नाम से और जानते हैं, कौन से नाम से जानते हैं? इसे हम लोग एक नाम से और जानते हैं, सेल्फ क्लीनिंग नोजल। सेल्फ यहाँ पे लिख लेंगे, सेल्फ क्लीनिंग नोजल, ठीक है। और इसका जो स्प्रे कोण होगा भैया, इसका जो स्प्रे कोण होगा वो कितना होगा, इसमें आप लिखोगे इसका स्प्रे एंगल कितना होगा, 60 डिग्री होगा। स्प्रे एंगल कितना होगा, 60 डिग्री। यही प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा गया था, कई किताबों में आपको देखने को मिलेगा ये वाला प्रश्न, ठीक है, जिसके लिए मैंने आपको नोजल का टाइप पढ़ाया। अगर ये प्रश्न ना पूछा गया होता, अगर ये प्रश्न ना पूछा गया होता तो मैं आपको नोजल के टाइप नहीं पढ़ाता, लेकिन चूंकि यहाँ से एक टाइप से प्रश्न पूछा गया था तो किसी भी टाइप से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, किसी भी टाइप से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। अगले टाइप की तरफ बढ़ते हैं, जो हमारा चौथा टाइप है, जो हमारा चौथा टाइप है नोजल का, वो होता है पिंटॉक्स नोजल। पिंटॉक्स नोजल। अब इसमें आप क्या लिखेंगे, इसमें आप लिखेंगे, इसमें एक, इसमें एक ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी होल होता है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से समझिए कि कैसे काम करता है। मान लीजिए ये आपकी क्या है, एक नोजल की बॉडी है, ठीक है। नीचे जो Fuel Injector में हमारा नोजल लगा हुआ है उसकी बॉडी है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ छिद्र रहता है भैया, यहाँ पर जहां से क्या होता है डीजल स्प्रे होता है, जहां से क्या होगा डीजल स्प्रे होगा। लेकिन जो हमारा पिंटॉक्स नाजल होता है उसमें एक ऑक्सिलरी होल, जिसे आप क्या बोल सकते हो, एक्स्ट्रा होल, ठीक है, एक्स्ट्रा होल रहता है या एक्स्ट्रा छिद्र रहता है। कहाँ पे रहता है, इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर, ठीक है। आप यहाँ पे लिख भी लो ऑक्सिलरी होल, अब इसका क्या काम रहता है, देखिए जो हमारे बड़े इंजन रहते हैं, भारी इंजन रहते हैं, या ऐसे इंजन रहते हैं जिनका जो डायामीटर है सिलेंडर का वो काफ़ी ज़्यादा होता है, और क्योंकि इंजन हमारे क्या होते हैं, काफ़ी स्पीड पर चलते हैं, तो काफ़ी स्पीड पर चलने की वजह से जब हमारा डीजल पूरा इसमें आएगा, एक साथ पूरा डीजल एक साथ आ जाएगा, तो हो सकता है वो सही से ना जल पाए। तो हम लोग क्या काम करते हैं, यहाँ से, यहाँ से जो आपका दस परसेंट डीजल, दस परसेंट फ्यूल पहले ही, यहाँ पे आप लिख लीजिए पहले ही, यानी कि मान लीजिए किसी, यानी कि संपीड़न स्ट्रोक के अंत में मान लीजिए, ठीक है, दस ग्राम आपका मान लीजिए डीजल आना है, ठीक है, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, दस परसेंट यानी कि एक ग्राम डीजल को पहले ही भेज देंगे, थोड़ा सा, यानी कि कुछ मिली सेकेंड का अंतर होता है, ऐसा नहीं है कि संपीड़न शुरू हुआ तभी भेज दिया, संपीड़न स्ट्रोक के अंत में ही थोड़ा सा मिली सेकेंड का अंतर होता है, दस परसेंट डीजल को पहले ही भेज देंगे। अब उस दस परसेंट डीजल जब आएगा तो वो जलना शुरू हो जाएगा, और जैसे ही जलना शुरू होगा वैसे ही हमारा जो यहाँ पे नाइन्टी परसेंट डीजल रहेगा, नाइन्टी परसेंट डीजल रहेगा, उसको भी इन छिद्रों से क्या किया जाएगा, भेजा जाएगा। तो जो ये नाइन्टी परसेंट, क्योंकि हमारा दस परसेंट डीजल है जो कि पहले ही जलना शुरू हो चुका है, तो जब हमारा ये नाइन्टी परसेंट डीजल जो बचा है जब वो आएगा तो वो आसानी से और जल जाएगा और उसका जो कंप्लीट कंबस्टन है वो होगा। यही होता है हमारा जो पिंटॉक्स नाजल है उसका काम। तो आप इसमें थोड़ा सा लिख लेंगे, क्या लिखेंगे भैया कि इसमें, इसमें एक ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी होल होता है, होता है जिसकी, जिसकी सहायता से, सहायता से दस परसेंट, दस परसेंट डीजल को, डीजल को पहले ही, पहले ही क्या कर दिया जाता है, कंबस्टन चैम्बर में भेज दिया जाता है। पहले ही कंबस्टन चैम्बर में क्या कर दिया जाता है, भेज दिया जाता है। ठीक है, बाकी जो नाइन्टी परसेंट डीजल है वो क्या होता है, थोड़ा सा बाद में आता है, लेकिन क्योंकि दस परसेंट डीजल आके पहले ही जलना शुरू हो चुका रहता है, तो जब हमारा यहाँ से नाइन्टी परसेंट डीजल आता है तो वो आसानी से आग पकड़ता है और आसानी से जो ईंधन का कंप्लीट कंबस्टन हो जाता है। सर दूसरे ड्राइवर सर से मेंटेनेंस पास करने की ज़रूरत है क्या? भाई आप देखिए जहाँ से पढ़ सकते हैं, संजीव सर भी पढ़ा रहे हैं तो बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हो, यहाँ से भी पढ़ सकते हो, जहाँ से आपको चीज़ें अच्छी लगे वहाँ से आप उसको कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, चलिए चलिए चलिए, बिल्कुल दयानंद, बिल्कुल आपको जहाँ से चीज़ें समझ में आए, जहाँ से आपको अच्छी लगे आप वहाँ से पढ़िए। बस आपका प्रयास होना चाहिए कि आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट होना चाहिए, चाहे वो मैं कराऊं चाहे संजीव सर कराएं, आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट होना चाहिए। अब हमारा जो लास्ट नोजल है उसको भी देख लीजिए, वो है हमारा सरकमफेरेंशियल नोजल। पांचवा जो है सरकमफेरेंशियल नोजल, इसमें क्या होता है, आप इसमें लिखेंगे, इसमें नीचे वाला भाग, नीचे वाला भाग क्या होता है, एक गोल प्लेट, गोल प्लेट के आकार का होता है, आकार का होता है, जिसमें क्या होते हैं, जिसमें छिद्र बने रहते हैं, जिसमें छिद्र बने रहते हैं। और क्या होता है, फ्यूल अच्छे से स्प्रे हो जाता है। देखिए जैसे मान लीजिए ये हमारा नोजल है, ठीक है, इस तरीके से, तो यहाँ पे नीचे जो इस मतलब एक प्लेट लगी रहेगी इस तरीके से, इस तरीके से, और इसमें क्या बने होंगे, होल बने होंगे चारों तरफ, इस प्लेट के चारों तरफ, यानी कि सरकमफेरेंस, यानी कि चारों तरफ क्या करेगी, डीजल का स्प्रे करेगी, चारों तरफ क्या करेगी, डीजल का स्प्रे करेगी, ठीक है। तो ये है हमारा नोजल के प्रकार। अब आप यहाँ पे अगला हेडिंग डालेंगे, अगला हेडिंग क्या डालेंगे, नोजल में किए जाने वाले टेस्ट, ठीक है। नोजल में, नोजल आप यहाँ पे लिखिए नोजल के टेस्ट, कौन कौन सा टेस्ट किया जाता है, यानी कि ऐसा तो है नहीं कि नोजल आपने बनाया और तुरंत उसको इंस्टॉल कर दिया, कहाँ पर, इंजन में। पहले आप उसको क्या करोगे, टेस्ट करोगे। कौन कौन सा टेस्ट किया जाता है, पहला है आपका प्रेशर टेस्ट, पहला क्या है आपका प्रेशर टेस्ट। दूसरा क्या है, लीक ऑफ टेस्ट, ठीक है। और तीसरा आपका क्या है, स्प्रे टेस्ट, स्प्रे टेस्ट। पहले में हम क्या करेंगे, प्रेशर चेक करेंगे। इस वाले में क्या चेक करेंगे भैया, नोजल का टेस्ट करते समय प्रेशर चेक करेंगे कि कितना प्रेशर हमारा जो नोजल है या इंजेक्टर है वो क्या कर पा रहा है, सहन कर पा रहा है। लीक ऑफ टेस्ट में लीकेज की जांच करेंगे और स्प्रे टेस्ट में ये जांच करेंगे कि सही तरीके से डीजल का स्प्रे कंबस्टन चैम्बर में हो रहा है कि नहीं। तो इतना आपको समझ में आ गया तो बताइए। अब अगला जो हमारा टॉपिक है वो हमारा Firing Order Of Engine. तो उसके पहले आप वीडियो को इतनी चीज़ें समझ में आई हो तो एक बार लाइक करेंगे, ठीक है। इंजन और इंजन और स्पार्क प्लग के बीच कितना डिस्टेंस होता है, अगर आप ये पूछो कि स्पार्क प्लग में कितना गैप होता है तो वो मैं बता सकता हूँ। इंजन और स्पार्क प्लग में कितना डिस्टेंस होता है, ये प्रश्न आपका मुझे समझ में नहीं आया। ये प्रश्न आपका मुझे समझ में नहीं आया, इंजन और स्पार्क प्लग के बीच में कितना डिस्टेंस होता है। ठीक है, तो फायरिंग ऑर्डर हम लोग पढ़ेंगे, तो एक बार आप वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि जो लोग इंटरेस्टेड हैं फायरिंग ऑर्डर के बारे में, फायरिंग ऑर्डर के बारे में जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो क्या कर दें, एक बार क्लास से जुड़ जाएं। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग सबसे पहले पढ़ते हैं फायरिंग ऑर्डर। अब यहाँ पे देखिए फायरिंग ऑर्डर की आवश्यकता क्यों है, पहले फायरिंग ऑर्डर को समझिए। यहाँ पे समझिए फायरिंग ऑर्डर है क्या, फायरिंग ऑर्डर है क्या, तो ये है ईंधन जलाने का क्रम। शॉर्ट फॉर्म में ईंधन जलाने का क्रम। ठीक है, जब हम मल्टी सिलेंडर इंजन उपयोग करते हैं वहीं पर फायरिंग ऑर्डर आता है। यानी कि जैसे कि मान लीजिए आपका चार सिलेंडर इंजन है, कौन सा इंजन है, चार सिलेंडर इंजन है, चार सिलेंडर इंजन है, तो हम लोग क्या करेंगे, किस क्रम में, किस क्रम में यहाँ पर ईंधन को जलाएंगे, यही प्रश्न आपसे पूछता है। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं, ये प्रश्न आपसे कभी एग्जाम में नहीं पूछेगा कि फोर सिलेंडर डीजल इंजन या फोर सिलेंडर इंजन का आप फायरिंग ऑर्डर बताइए या सिक्स सिलेंडर इंजन का फायरिंग ऑर्डर बताइए, क्योंकि ये जो फायरिंग ऑर्डर है यानी कि किस सिलेंडर में हम लोग पहले फ्यूल को जलाएंगे, किस सिलेंडर में बाद को, बाद में जलाएंगे, ये जो फायरिंग ऑर्डर है ये डिपेंड करता है कई कंडीशन पर, यानी कि इंजन की बनावट कैसी है, उसको हम लोग कहाँ उपयोग कर रहे हैं, डिजाइन कैसा है उसका, उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट, कौन सा इंजेक्टर यूज हुआ है, कौन सा नाजल प्रयोग हुआ है, किस गाड़ी में हम लोग उसको उपयोग कर रहे हैं, बहुत सी चीज़ों पर ये डिपेंड करता है। और आपको ये भी बता दूं, ये फायरिंग ऑर्डर कभी फिक्स नहीं होता है। भले हम लोग कितना भी कहें फोर सिलेंडर का ये होता है, सिक्स सिलेंडर का ये होता है, लेकिन ये फायरिंग ऑर्डर कभी फिक्स नहीं होता है। जो चाहे इसको अपने हिसाब से फायरिंग करा सकता है। जैसे कि एक दो तीन चार है तो उसका मन है तो पहले एक कराए, दो कराए, तीन कराए, चार कराए, फिर क्या है दो कराए, एक कराए, तीन कराए, चार कराए। लेकिन कुछ ऐसे फायरिंग ऑर्डर हैं जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, मैक्सिमम दक्षता प्राप्त कर सकते हैं, या जो हमको आप ये कह दिए कि ज़्यादा सहूलियत देते हैं फायरिंग कराने में, तो उसी एक दो क्रम को हम लोग याद रखते हैं। बाकी ये आप बात जान लीजिए, मान लीजिए कि ये जो फायरिंग ऑर्डर है ये कभी फिक्स नहीं होता है। हम लोग अब इसको अपनी आवश्यकताओं के हिसाब से, अपने इंजन की बनावट के हिसाब से क्या कर सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। ठीक है, दिल्ली पुलिस भाई मैंने भी पेपर देखा है लेकिन मुझे नहीं मिला, स्मृति पर आधारित जो प्रश्न है वो मैंने देखा है लेकिन मुझे उसमें देखने को नहीं मिला। चलिए अगर पूछा गया है तो अच्छी बात है, आप लोग यहाँ पे पढ़ लीजिए। ठीक है, ठीक है, चलिए यहाँ पे अब हम लोग पढ़ते हैं।
ठीक है, चलो अब यहाँ पे एक सिलेंडर अगर इंजन है तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। आपको ये समझ में आ गया ना कि फायरिंग ऑर्डर क्या है, ईंधन को जलाने का क्रम। अब देखिए मैं आपसे कहूं कि एक साथ क्यों नहीं जलाते, अगर मैं आपसे एक प्रश्न पूछूं, एक साथ, एक साथ ईंधन को, ईंधन को सभी सिलेंडरों में, सभी सिलेंडरों में, सिलेंडरों में क्यों नहीं जलाते, क्यों नहीं जलाते, ठीक है। अब इसका रीजन समझिए। मान लीजिए चारों सिलेंडर में आपने क्या कर दिया, एक साथ फायर कर दिया, एक साथ पावर स्ट्रोक उत्पन्न कर दिया। तो जब ये सिलेंडर, जब ये पिस्टन एक साथ नीचे आएंगे तो जो क्रैंक शाफ्ट लगी होगी भैया, क्योंकि क्रैंक शाफ्ट पर ही हमको क्या मिलती है, पावर मिलती है, तो जो क्रैंक शाफ्ट लगी होगी वो क्या हो जाएगा, फेल कर जाएगा। साथ ही साथ इंजन में एक झटका टाइप का लगेगा, वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा होगा, जो फ्लक्चुएशन है वो बहुत ज़्यादा होगा, और क्रैंक शाफ्ट हमारा जो है जब एक साथ हमको पावर स्ट्रोक देंगे, एक साथ पावर स्ट्रोक आएंगे, तो कहाँ पर पूरा लोड पड़ेगा, क्रैंक शाफ्ट पर ही तो पड़ेगा। तो क्रैंक शाफ्ट हमारा क्या कर सकता है, फेल कर सकता है। अगर हम ये चाहते हैं कि फेल ना करे, क्रैंक शाफ्ट हमारा फेल ना करे, तो हमको इसको एक्स्ट्रा पैसा लगाकर एक्स्ट्रा मजबूती देनी होगी। तो एक्स्ट्रा कॉस्ट हमको करने की ज़रूरत क्या है, एक्स्ट्रा पैसा खर्चा करने की ज़रूरत क्या है। हम लोग क्या करते हैं, बारी बारी से करके जो सिलेंडर है उसमें फ्यूल को जलाते हैं, ताकि हमारा जो, जो भी इंजन में वाइब्रेशन हो रहा है, फ्लक्चुएशन हो रहा है, वो क्या हो ना हो, ठीक है। और हमको एक समान, यानी कि एक समान रूप से क्या हो, पावर की सप्लाई हो, ठीक है। हाँ बिल्कुल, स्पार्क प्लग का गैप बता दो सर, हर जगह कोई अलग अलग बता रहा है। तो मैं आपको बता दूं 0.3 से 0.3 से 0.7 एम एम होता है, और किसी किसी बुक में आपको मिलेगा 0.5 से 0.7 एम एम मिलेगा। लेकिन मेरे हिसाब से आप जो कहोगे करेक्ट है, तो ये वाला मैं आपको यहाँ पे करेक्ट मानूंगा। 0.3 एम एम से 0.7 एम एम होता है। स्पार्क प्लग जो होता है उसके बीच जो गैप होता है वो कितना हो, यानी कि उसकी जो दो, दो टिप होती है उसके बीच में जो गैप होता है, ये वाला ऑप्शन मैं सही मानूंगा। और ये वाला भी कई बुक्स में आपको ये वाला भी देखने को मिलेगा। तो आपको इस तरह के प्रश्न में अगर पूछता है तो वहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, मैनेज करना पड़ेगा।
ठीक है, जीरो, जीरो कहाँ होता है भाई, जीरो से, हाँ जीरो पॉइंट थ्री से मनीष पंडित लिख रहे हैं, जीरो पॉइंट थ्री से जीरो पॉइंट सेवन एम एम, तो यही मैं आपको बता रहा हूँ, जीरो पॉइंट थ्री से जीरो पॉइंट सेवन एम एम। ठीक है, अब आगे हम लोग बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए फायरिंग आर्डर की आवश्यकता क्यों होती है, इसके बारे में आप दो शब्द यहाँ पे लिख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो चीज़ मैंने आपको बताई अभी वही यहाँ पे लिखी हुई है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, तब हम लोग आगे यहाँ पे बढ़ते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या है, जब एक से अधिक पिस्टन का उपयोग किया जाता है तो क्रैंकशाफ्ट पर लोड बहुत अधिक बढ़ जाता है। यदि सभी एक साथ क्या होंगे, पावर स्ट्रोक उत्पन्न होंगे, तो हमारा जो क्रैंकशाफ्ट है वो क्या होगा, फेल कर जाएगा। दूसरा है वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा होगा तो वाइब्रेशन को कम करने के लिए क्या होती है, फायरिंग ऑर्डर की आवश्यकता होती है। तीसरा है फ्लक्चुएशन, फ्लक्चुएशन को कम करने के लिए फायरिंग ऑर्डर की आवश्यकता होती है। और चौथा है उचित फायरिंग ऑर्डर होने पर हम लोग क्या कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पावर, ज़्यादा से ज़्यादा पावर क्या कर सकते हैं, इंजन से ले सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पावर क्या कर सकते हैं, इंजन से ले सकते हैं। तो यही होती है फायरिंग ऑर्डर की आवश्यकता। अब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, जो एक सिलेंडर है उसका बताने की ज़रूरत ही नहीं है। दो सिलेंडर का देखिए तो दो सिलेंडर का कैसे भी जला लो भाई, यहाँ पे आप लिख लो simple two cylinder, two cylinder engine, ठीक है, इंजन। अब मैं आपसे पूछूँ कहाँ पे उपयोग होता था, जो हमारी एक कार आई थी टाटा नैनो, वहाँ पर टू सिलेंडर इंजन उपयोग किया जाता था। अब यहाँ पे, यहाँ पे फायरिंग ऑर्डर मैं पूछूँ, फायरिंग ऑर्डर क्या होगा, तो चाहे आप एक दो कर लो चाहे दो एक कर लो, कोई फर्क यहाँ पे नहीं पड़ेगा। अगला है three cylinder engine, three cylinder engine, ठीक है, इसका क्या होगा, इसका होगा एक तीन दो या एक दो तीन, दोनों हो सकता है, दोनों हो सकता है। ज़्यादा अगर आप पूछोगे ज़्यादा प्रेफर कौन सा किया जाता है, तो ज़्यादा प्रेफर इसको किया जाता है। ठीक है, जल्दी जल्दी लिख लो, बहुत ज़्यादा इसमें समझने वाली चीज़ें नहीं है। अब अगला देखिए, अगला है चार सिलेंडर इंजन, चार सिलेंडर इंजन, ठीक है, चार सिलेंडर इंजन कहाँ पे उपयोग किया जाता है भैया, जो आपकी मारुति सुजुकी कार आती है, मारुति सुजुकी स्विफ्ट, स्विफ्ट जो कार आती है वहां पर उपयोग किया जाता है। और जो फायरिंग ऑर्डर होता है इसका क्या होता है, फायरिंग ऑर्डर क्या होता है? वो होता है तेरह बयालीस, ठीक है। ये सबसे फेमस जो है, सबसे फेमस फायरिंग ऑर्डर है four stroke four cylinder engine का। फोर सिलेंडर इंजन का जो सबसे फेमस फायरिंग ऑर्डर है वो है तेरह बयालीस, ठीक है। चंदन कुमार जी बिल्कुल आपका जवाब सही है, बिल्कुल आपका जवाब सही है, ठीक है। पूछा जाता है सर, बिल्कुल पूछा जाता है तो पढ़ लीजिए। चलिए चलिए अब हम लोग अगला जो देखते हैं वो है हमारा फाइव सिलेंडर इंजन। अगला जो हम लोग देखेंगे वो हम लोग क्या देखेंगे, five cylinder engine, five cylinder engine. इसका आपसे पूछे फायरिंग ऑर्डर तो आप क्या बताओगे? फायरिंग ऑर्डर, आप इसका फायरिंग ऑर्डर क्या बताओगे भैया? इसका फायरिंग ऑर्डर होता है एक दो चार पाँच तीन, ठीक है। अब कहीं अलग मिले तो मेरे पास मैसेज ना कर देना क्योंकि ये अदलता बदलता रहता है, ठीक है। तो ये जो सबसे फेमस वाला है, जो सबसे ज़्यादा आप मान के चलिए पूछा जाता है, वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। अगला क्या लिखेंगे, सिक्स सिलेंडर इंजन। अगला लिखेंगे V shape, V shape six cylinder, यहाँ पे ये सिक्स है, सिक्स सिलेंडर इंजन कहाँ पे उपयोग होता है? V shape six cylinder engine कहाँ उपयोग होता है? तो एक आपकी गाड़ी आती है होंडा एकॉर्ड, ठीक है, ऐसे कुछ होता है एकॉर्ड, और ऑडी, ऑडी ए एट में क्या होता है, वी शेप, वी शेप क्या होता है, जो हमारा V shape six cylinder engine होता है, कहाँ पे उपयोग होता है भैया? होंडा एकॉर्ड और ऑडी ए एट में क्या होता है, उपयोग होता है। और इसका फायरिंग ऑर्डर होता है, इसका जो फायरिंग ऑर्डर होता है, फायरिंग ऑर्डर होता है पंद्रह, ठीक है, इसका जो फायरिंग ऑर्डर होता है वो क्या होगा, वो होगा आपका पंद्रह छत्तीस चौबीस, ठीक है। ये सबसे फेमस फायरिंग ऑर्डर है सिक्स सिलेंडर इंजन का, ये सबसे फेमस फायरिंग ऑर्डर है सिक्स सिलेंडर इंजन का। अगर आप कहीं पे भी सर्च करोगे तो आपको गूगल पे वेबसाइट पे यही मिलेगा, ठीक है। लेकिन एक और होता है, उसको भी आप ध्यान रखो, ठीक है। पहली बात तो ऑप्शन में आपको यही देगा तो आपको यही मारना है, ठीक है। अगर ऑप्शन में ये ना रहे तो दूसरा वाला जो मैं बता रहा हूँ उसको आपको मारना है। तो आप लिखोगे flat, flat six cylinder engine, ये कहाँ पे उपयोग होगा? ये जो आपका रेसिंग कार है, रेसिंग कार है पोर्श, Nine one one G T three उसमें उपयोग होगा। इसका फायरिंग ऑर्डर आप क्या लिखोगे? चौदह बावन छत्तीस, ठीक है। इसका फायरिंग ऑर्डर आप क्या लिखोगे? फायरिंग ऑर्डर आप क्या लिखोगे? चौदह बावन छत्तीस। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि प्रायोरिटी आप इसी को ही दोगे, प्रायोरिटी आप इसी को ही दोगे। अगर ये ऑप्शन में ना रहे तब इस वाले पे जाओगे, ठीक है, ठीक है। क्यों ट्रक में भाई इंजन होता है यार ट्रक में, ठीक है। चलिए, हाँ वही मैं कह रहा हूँ, वही मैं कह रहा हूँ, जीतेश का ये गुरुजी विवादित क्वेश्चन पूछने से बचता है एग्जामिनर, इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ, क्योंकि ये सब क्या है, विवादित क्वेश्चन है भाई। आप अभी गूगल पे कर लो कि इस गाड़ी में कौन सा इंजन सिक्स सिलेंडर ही रहेगा, सब सब में आप आज सर्च करके देख लेना, जितने भी गाड़ियां हैं सिक्स सिलेंडर की सब में देख लेना, सब में फायरिंग ऑर्डर अलग अलग रहेगा, ठीक है। तो इसलिए इस तरह के प्रश्न एग्जाम में जो दिमागदार एग्जामिनर होगा इस तरह के प्रश्न एग्जाम में नहीं पूछता है कि जिस पे विवाद हो, ठीक है। इस तरह के प्रश्न आपसे नहीं पूछता। पीडीएफ पीडीएफ डल रही है भाई Rojgar with Ankit ऐप पर, Rojgar with Ankit ऐप पर जो पीडीएफ है वो डल रही है, ठीक है। चलिए ये आपको समझ में आ गया। और एट सिलेंडर इंजन मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, एट सिलेंडर इंजन मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि वहां पे क्या है और ज़्यादा विवाद है, क्योंकि उसमें और कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, यानी कि जितनी सिलेंडरों की संख्या बढ़ती जाएगी उसमें क्या होगा, जो कॉम्बिनेशन है वो बनने की संख्या जो है बढ़ती जाएगी। तो इसलिए मैं आपको एट सिलेंडर इंजन यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ। जल्दी हो जाएगा भाई, कोर्स कब तक हो जाएगा अभिनव कौशिक? बहुत जल्दी हो जाएगा, आपका जो कोर्स है बहुत जल्दी हो जाएगा। अब आप लिखेंगे आज की क्लास के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो कि प्रश्न आपसे पूछे गए हैं और जिनको मैं वन लीनियर के माध्यम से आपको लिखा रहा हूं, ठीक है। शाफ्ट के टाइप कितने होते हैं, शाफ्ट आपके सिलेबस में है नहीं, आपको अगर थोड़ी बहुत जानकारी लेनी है तो सिर्फ एक प्रोपेलर शाफ्ट की लेनी है, वो मैं आपको मिसलेनियस टॉपिक में पढ़ाऊंगा। और बाकी शाफ्ट कितने प्रकार के होते हैं ये आपको जानने की आवश्यकता नहीं है। कैम शाफ्ट किसकी बनी होती है, तो कैम शाफ्ट आप मान के चलिए या माइल्ड स्टील की बनी होगी, ठीक है, माइल्ड स्टील की होगी, और उसमें क्या मिले होंगे, कुछ एलॉयज मिले होंगे उसकी क्षमता को बढ़ाने के लिए, ठीक है। जो हमारी शाफ्ट होगी कोई भी, वो माइल्ड स्टील की, मृदु इस्पात की ही लगभग बनाई जाती है, और उसकी क्षमता को बढ़ाने के लिए हम लोग उसमें कुछ एलॉयज, मैग्नीज, निकिल, क्रोमियम वगैरह मिलाते हैं। शाफ्ट को कभी, क्योंकि उस पर हमारा जो लोड है वो बदलता रहता है, क्योंकि शाफ्ट जब घूमती रहती है तो उस पर लोड चेंज होता रहता है, इसलिए उसको कभी भी हार्ड मटेरियल का नहीं बनाते। फोर्ज्ड स्टील भी सही है भाई, फोर्ज्ड स्टील भी सही है, ठीक है।
कैटालिटिक का मटेरियल क्या होता है? कौन से कैटालिटिक का मटेरियल भाई? नवनीत दयाल, कौन से कैटालिटिक का मटेरियल आप पूछ रहे हैं? कैटालिटिक कन्वर्टर मैं आपको पढ़ा चुका हूं और वहां पे कौन कौन से पदार्थ कैटालिटिक कन्वर्टर में उपयोग होते हैं वो भी मैं आपको बता चुका हूं, वो मैं आपको बता चुका हूं भाई। कैटालिटिक कन्वर्टर का आप वीडियो जाके देखिए, नवनीत दयाल जी कैटालिटिक कन्वर्टर वाला वीडियो आप जाके देखिए, वहां पर सारे डाउट्स आपके क्लियर किए गए हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे पॉइंट्स हम लोग देख लेते हैं। एक कंप्रेशन इग्निशन इंजन में ईंधन को कब इंजेक्ट किया जाता है बताइए, कब इंजेक्ट किया जाता है? मुझे लगता है कि मैं पाँच सात बार, मैं पाँच सात बार आपको ये सवाल कर, कर, करवा चुका हूँ, ठीक है, करवा चुका हूँ, ये आप बताइए, ठीक है। एक कंप्रेशन इग्निशन इंजन में ईंधन को इंजेक्ट कब किया जाता है, कब किया जाता है? तो आप क्या बताओगे, क्या बताओगे? संपीड़न स्ट्रोक के, स्ट्रोक के अंत में, अंत में जब, जब पिस्टन, पिस्टन टीडीसी पर, टीडीसी पर पहुंचने वाला होता है, पहुंचने वाला होता है, तब क्या किया जाता है? ईंधन को इंजेक्ट किया जाता है। अगला प्रश्न है आपसे, डीजल इंजन इंजेक्टर निम्न में से किस पार्ट को, किस पार्ट को ईंधन डिलीवर करता है? यानी कि इंजेक्टर से जो डीजल आता है वो कहां पर आता है, वो कहां पर आता है ये बताइए, कहां पर आता है? हाँ, टीडीसी से 15 डिग्री पहले, रुद्र का आंसर बिल्कुल सही है। धारा पढ़ा दो भाई, पढ़ाऊंगा, पढ़ाऊंगा, धारा भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। पहले इसका जवाब दीजिए, डीजल इंजन इंजेक्टर निम्न में से कहां पर ईंधन को डिलीवर करता है? रंजीत का आंसर बिल्कुल सही, सिलेंडर को कंबस्टन चैम्बर, चाहे आप सिलेंडर बोलो चाहे आप कंबस्टन चैम्बर बोलो, ठीक है, चाहे आप क्या बोलो, सिलेंडर बोल दो, सिलेंडर, सिलेंडर या दहन कक्ष या कंबस्टन चैम्बर, ठीक है। अगला पॉइंट देखिए, इंजेक्टर का कार्य क्या है? बहुत ही सिंपल है, फ्यूल को क्या करना, फ्यूल को एटोमाइज करना, फ्यूल को क्या करना, एटोमाइज करना, यानी कि फुहार के रूप में, फव्वारे के रूप में, स्प्रे के रूप में एकदम फाइन पार्टिकल्स में क्या कर देना, तोड़ देना, ठीक है। इंजेक्टर में कौन कौन से टेस्ट किए जाते हैं बताइए, कौन कौन से टेस्ट इंजेक्टर में किए जाते हैं? मैंने आपको बताया तीन टेस्ट किए जाते हैं, जल्दी से उसका जवाब आप लोग बताएंगे, ठीक है। कौन कौन से टेस्ट किए जाते हैं? प्रेशर, लीक, स्प्रे, बिल्कुल सही, गगन का आंसर बिल्कुल सही है। प्रेशर टेस्ट, प्रेशर टेस्ट।
लीक टेस्ट और स्प्रे टेस्ट। ठीक है, ये तीन टेस्ट आपको इंजेक्टर को चेक करने के लिए किए जाते हैं। अगला पॉइंट है, ईंधन की सप्लाई बंद करने के बाद भी नोजल टिप से ईंधन के धीरे धीरे रिसने को क्या कहते हैं? ये प्रश्न का जो आंसर दे देगा मैं समझ जाऊंगा कि बहुत ही अच्छा लड़का है, क्योंकि ये प्रश्न मैंने पढ़ाया भी नहीं है और जल्दी पूछा भी नहीं जाता है। बताइए, अगर आप इसका आंसर दे देंगे, यानी कि मान लीजिए आपने फ्यूल की सप्लाई बंद कर दी, फिर भी जो आपका इंजेक्टर से क्या हो रहा है, जो डीजल है वो रिस रिस कर कहाँ पर जा रहा है, दहन कक्षा सिलेंडर में जा रहा है, तो उस शब्द को, उस शब्द को हम लोग क्या कहते हैं? रंजीत लीकेज जवाब दे रहे हैं, सनी लीक कहते हैं, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल नहीं, सबका आंसर गलत है। उसको कहते हैं हम लोग ड्रिबलिंग। क्या कहते हैं? ड्रिबलिंग एक टर्म है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? ड्रिबलिंग कहते हैं। ठीक है, फ्यूल की सप, ईंधन की सप्लाई बंद करने के बाद भी नोजल टिप से ईंधन के धीरे धीरे रिसने को क्या कहते हैं? ड्रिबलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? ड्रिबलिंग कहते हैं। ठीक है, ड्रिबलिंग नहीं, डी ब, ब रहेगा वो, रजत कुमार और ड्रिबलिंग रहेगा। ठीक है, चलिए अब प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी इन प्रश्नों को करेंगे और इसके बाद हम अपनी क्लास को यहाँ पर समाप्त करेंगे। इंजेक्टर में कौन कौन से टेस्ट, टेस्ट किए जाते हैं, जल्दी बताइए। इंजेक्टर में कौन कौन से टेस्ट हमारे किए जाते हैं? पहला है इंजेक्टर प्रेशर टेस्ट, दूसरा है इंजेक्टर स्प्रे टेस्ट, तीसरा है ए तथा बी दोनों, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या बताओगे? सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। मैंने आपको पहले ही बताया कि ए तथा बी दोनों टेस्ट किसमें किए जाते हैं? इंजेक्टर में किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, किस प्रकार के गवर्नर में सेंट्रीफ्यूगल वेट का प्रयोग किया जाता है? तो कल मैंने आपको गवर्नर के बारे में थोड़ा सा बताया था। वेट यानी कि भार, डेड वेट मैंने आपको बताया था, वो किस प्रकार के गवर्नर में, सेंट्रीफ्यूगल गवर्नर में प्रयोग किया जा रहा था। तो सेंट्रीफ्यूगल गवर्नर किस तरह का गवर्नर है? रंजीत का आंसर है मैकेनिकल। रंजीत के लगभग सभी आंसर यहाँ पे जो उन्होंने दिए हैं वो बिल्कुल सही हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। ठीक है, डिम्पी सिंह का भी आंसर बिल्कुल सही है, महेंद्र का भी आंसर बिल्कुल सही है और बाकी लोगों के भी आंसर सही ही आ रहे हैं। सोन, सोनवीर का आंसर गलत है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जो सेंट्रीफ्यूगल गवर्नर है वो किस तरह का गवर्नर है? मैकेनिकल गवर्नर है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, ऑयल सम्प। पहले या दूसरे लेक्चर मैंने आपको बताया था कि जो ऑयल सम्प है वो क्या होता है, बताइए। जिसमें ऑयल छनता है, जिसमें डीजल इंजन भरा होता है, जिसमें लुब्रिकेंट, लुब्रिकेटिंग ऑयल भरा होता है, ठीक है, या इसमें से कोई नहीं, बताइए।
कौन सा आंसर आपका यहाँ पे सही होगा, जल्दी बताइए कि ऑयल संप कहाँ पर होता है। तो आप क्या बताओगे, ऑयल संप होता है यानी कि क्या होता है, कहाँ पर होता है, मैं आपसे पूछूं तो आप बताओगे क्रैंक केस के निचले हिस्से में होता है। क्या होता है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा, जिसमें लुब्रिकेशन ऑयल भरा होता है, लुब्रिकेटिंग ऑयल भरा होता है, वही हमारा क्या होता है, ऑयल संप होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि निम्न में से इंजेक्टर का उपयोग होता है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है और हो सकता है आपको ऐसे ही सिंपल सिंपल प्रश्न देखने को मिले कहां पर आपके एग्जाम में, ठीक है। इंजेक्टर का प्रयोग बताइए किस प्रकार के इंजन में होता है, डीजल इंजन में, पेट्रोल इंजन में, डीजल और भाप इंजन दोनों में, और ना पेट्रोल इंजन में और ना ही डीजल इंजन में। तो कौन सा आंसर आपका सही हो, किसी का ये आंसर गलत नहीं होना चाहिए। चौथे का ऑप्शन आप लिख के बताएंगे, ए होगा या बी होगा या सी होगा या डी होगा, बताइए, ठीक है। कौन सा आंसर आपका सही होगा? सभी का आंसर, ज्यादातर लोगों का आंसर ए आ रहा है, ये सी, रवि यादव का आंसर सी आ रहा है, जो कि बिल्कुल क्या है, गलत है। आपका जो इंजेक्टर का प्रयोग किया जाता है वो कहाँ पर प्रयोग किया जाता है, वो किया जाता है डीजल इंजन में। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पिंटल नोजल, पिंटल नोजल का लाभ यह है कि पिंटल होल में कार्बन डिपॉजिट होने को रोकती है। ये वाला आंसर सही होगा, लेकिन इसके पहले मैंने आपको यहाँ पे एक पॉइंट लिखाया था, उस पॉइंट को समझिए कि उस पॉइंट को लिखाने का मतलब क्या था। यहाँ पे देखिए पिंटल नोजल, पिंटल नोजल में मैंने आपको यहाँ पे एक पॉइंट लिखाया था कि इसे सेल्फ क्लीनिंग नोजल भी कहते हैं। अब जैसा कि आपको पता है, जो हमारा, जो हमारा यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमारा मान लीजिए ये सिलेंडर है, ये हमारा क्या है, सिलेंडर है। सिलेंडर में हमारी क्या लगी है, सिलेंडर में हमारा लगा है इंजेक्टर, सिलेंडर में हमारा लगा है इंजेक्टर। अब देखिए जो हमारे फ्यूल का दहन होता है वो भैया कहाँ पे होता है, कंबस्टन चैम्बर में ही तो होता है। और क्योंकि जो इंजेक्टर का नाजल वाला भाग रहता है, क्योंकि नोजल यहीं पे होगा, यहीं पे हमारा इंजेक्टर होगा, ये क्या होता है, डायरेक्ट उस आग यहाँ पे जो फायर होता है उसके संपर्क में रहता है, धूल धुआं यहाँ पे बनता है, काला धुआं बनता है। तो यहाँ पे इसकी टिप पर यानी कि जो नोजल का होल है वहां पर क्या जमने की संभावना रहती है, कार्बन जमने की संभावना रहती है। और जब कार्बन डिपोजिशन होगा तो हमारा जो छिद्र है वो बंद हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो पिंटल नोजल है इसकी जो नोक है या इस-, इसको आप बोल सकते हो जो नीडल है वो होल से थोड़ा बाहर निकली रहती है। जैसा कि मैंने आपको एक फिगर में दिखाया भी था, आप गूगल पर भी सर्च करके देखना।
ठीक है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको जो एकदम आगे वाला, यहाँ पे आप देखेंगे इस तरीके से ये वाला जो भाग है देखेंगे तो थोड़ा सा जो इसकी नीडल है वो आगे निकली रहेगी होल से। तो उससे क्या होगा भैया कि जब होल से आगे की तरफ निकली रहेगी तो कितना भी कार्बन जमेगा, बार बार जब नीडल ऊपर होगी फिर आके उस होल में बैठेगी तो हमारा वहां पे कार्बन का डिपोजिशन नहीं हो पाएगा। यही हमारा है जो पिंटल नोजल का लाभ है। ठीक है, यही हमारा क्या है, यही हमारा पिंटल नोजल का लाभ है और इसीलिए इसको हम लोग सेल्फ क्लीनिंग नोजल भी बोलते हैं। तो यही प्रश्न आपसे यहाँ पे पूछा गया है, यही प्रश्न आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि, कि पिंटल होल का, पिंटल नोजल का लाभ क्या है। तो पिंटल नोजल का लाभ ये है कि पिंटल होल में, यानी कि जो होल है उसमें कार्बन को डिपॉजिट होने से रोकता है, कार्बन को जमने से रोकता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ भी हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन इंजेक्टर असेंबली का हिस्सा नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया, नीडल वालों बताया, नोजल बताया, कंप्रेसर स्प्रिंग बताया, यानी कि जो स्प्रिंग है, कंप्रेशन यहाँ पे होगा, कंप्रेशन स्प्रिंग। तो ये तीनों क्या हैं, जो हमारा नोजल असेंबली है उसके भाग हैं। फिगर अभी आपने देखा होगा, नीडल वालों मैंने आपको बताया, नोजल बताया और जो स्प्रिंग है वो बताया। लेकिन क्या वहां पे कहीं डायफ्राम था? यानी कि जो हमारा इंजेक्टर असेंबली का भाग नहीं है वो कौन सा नहीं है, हमारा जो डायफ्राम है वो हमारा इंजेक्टर असेंबली का भाग नहीं है। ठीक है, ठीक है, बहुत ही अच्छा आंसर आप लोगों का आ रहा है। सी नहीं होगा सर जी, किसमें भाई सी नहीं होगा, किसमें सी नहीं होगा जल्दी से बताओ। ठीक है, किसमें सी नहीं, डायफ्राम कहाँ आएगा? देखो ये बंदा मेरा टेस्ट ले, डायफ्राम कहाँ आएगा भैया, डायफ्राम स्प्रिंग आएगा आपके क्लच में। क्लच जब आप पढ़ेंगे तो वहां पे डायफ्राम स्प्रिंग आएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा हिस्सा नहीं है, हिस्सा है ये नहीं पूछा है, पूछा है कि कौन सा हिस्सा नहीं है। तो नीडल वालों हमारा हिस्सा है, नोजल हमारा हिस्सा है, कंप्रेशन जो स्प्रिंग है, स्प्रिंग लगी थी, ये हमारा इंजेक्टर असेंबली का हिस्सा है, ये जो डायफ्राम है ये हिस्सा नहीं है। ये प्रश्न आपसे यहाँ पे पूछा है। ठीक है, हाँ ये आपका प्रश्न वहां पे पूछा है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर, ठीक है, प्रश्न नंबर हमारा सात। ठीक है, इसमें आपसे पूछा है निम्नलिखित में से किस इंजन में इंजेक्टर का प्रयोग किया जाएगा, बताइए। ये भी बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। संपीड़न इग्निशन इंजन में, स्पार्क इग्निशन इंजन में, स्टीम इंजन में या स्टर्लिंग इंजन में? जल्दी बताइए, दस सेकंड के अंदर आपके आंसर यहाँ पे आ जाना चाहिए।
आ जाना चाहिए आपका 10 सेकंड के अंदर। अगर आप शुरू से मेरी क्लासेस देख रहे हैं तो आपका आंसर 10 सेकंड के अंदर आ जाना चाहिए और एक भी लड़के का आंसर यहाँ पे गलत नहीं होना चाहिए। ठीक है, एक भी लड़के का आंसर यहाँ पे गलत नहीं होना चाहिए। अभी तक किसी का आंसर यहाँ पे गलत नहीं हुआ और बहुत एक लड़के का आंसर गलत हो गया, बी, उसका नाम नहीं पढ़ पाया मैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सही होगा संपीड़न इग्निशन इंजन, क्योंकि संपीड़न इग्निशन इंजन को ही हम लोग डीजल इंजन बोलते हैं और डीजल इंजन में ही किसका प्रयोग किया जाता है भैया? इंजेक्टर का प्रयोग किया जाता है। जबकि पेट्रोल इंजन में फ्यूल को एटमाइज करने के लिए और एयर के साथ मिक्स करने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा? कार्बोरेटर का उपयोग किया जाएगा। तो आपसे पूछे पेट्रोल इंजन में फ्यूल को एटमाइज करने का काम और एयर के साथ मिक्स करने का काम कौन करता है, तो आप क्या बताओगे? पेट्रोल इंजन करता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि ईंधन टैंक में किस कारण से फिलर कंठ या कैप में, कैप में क्या दिया जाता है? वेंट होल, वेंट छिद्र दिया जाता है। ठीक है, तो इसके दो रीजन होते हैं। पहला क्या है कि आपके मान लीजिए फ्यूल टैंक के अंदर गैस वगैरह बन रही है तो वो क्या हो, इस वेंट होल से निकल जाए। दूसरा क्या है कि निर्वात न उत्पन्न होने पाए, यानी कि, यानी कि सिंपल समझो न जो हमारा स्टोरेज टैंक है या टंकी है, फ्यूल टैंक है, चाहे वो बाइक की हो, चाहे कार की हो, चाहे जिसकी हो, उसका क्या है ना उसके अंदर प्रेशर ज़्यादा होने पाए, ना उसके अंदर प्रेशर कम होने पाए। किस प्रेशर से? जो हमारा वायुमंडलीय दाब है जो कि लगभग एक बार होता है, उससे प्रेशर टैंक के अंदर ना ज़्यादा होने पाए, ना क्या होने पाए, कम होने पाए। तो इसीलिए हमारा क्या दिया जाता है, कैप में वेंट छिद्र प्रदान किया जाता है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही होगा। ईंधन के ऊपर टैंक में वायुमंडलीय दबाव बनाए रखने के लिए, यानी कि जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो हमारा टैंक में बना रहे ईंधन के ऊपर, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, वेंट होल प्रयोग, वेंट होल क्या करते हैं, वेंट होल प्रयोग करते हैं। ठीक है, गैस भी सही है, डिम्पी सिंह गैस को बाहर निकलने के लिए भी, और दूसरा क्या है, वैक्यूम ना उत्पन्न हो, यानी कि मान लीजिए आपने एकदम सील कर दिया, धीरे धीरे आपका क्या हो रहा है, डीजल जो है जलता जा रहा है, तो उससे क्या होगा, वैक्यूम उत्पन्न होगा। वैक्यूम मतलब जो दाब है वो वायुमंडलीय दाब से कम हो जाएगा। तो दोनों के लिए, गैस को निकलने के लिए भी और वायुमंडल और जो हमारा निर्वात यानी कि दाब अधिक भी ना हो और कम भी ना हो, किसके बराबर रहे, वायुमंडलीय दाब के बराबर रहे, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कैप में वेंट होल प्रदान करते हैं। जब फ्यूल फीड सिस्टम का पहला लेक्चर मैंने आपको बताया था तो वहां पे मैंने आपको पढ़ाया था। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा, अतिप्रवाह पाइप किसे कहते हैं, ओवरफ्लो पाइप किसे कहते हैं। ठीक है, तो फिर से एक बार याद दिलाता हूं, आप लोग भूल गए होंगे। यहाँ पे देखिए फिगर, फिगर मैंने आपको दिखाया था, यहाँ पे फिगर मैंने आपको दिखाया है, कहाँ पर है ये वाला।
यहाँ पे मैंने आपको बताया है ओवरफ्लो लाइन। इसका क्या काम है भैया? जैसे कि यहाँ पे हमारा डीजल आया, सिलेंडर में स्प्रे हो गया, अगर कुछ डीजल बचा तो वो हमारा क्या होता है, ओवरफ्लो लाइन से फिर से क्या होता है, टैंक में चला जाता है। और यही प्रश्न आपसे यहाँ से पूछा गया है कि जो ओवरफ्लो लाइन है, अतिप्रवाह लाइन, ओवरफ्लो लाइन किसे कहते हैं, तो आप क्या बताओगे? ईंधन फिल्टर, ईंधन फिल्टर चूसक और अंतःक्षेपकों यानी कि इंजेक्टर, अंतःक्षेपकों पर ईंधन टंकी को अतिरिक्त ईंधन की पुनः आपूर्ति करने के लिए प्रदान किए गए एक पाइप को हम क्या कहते हैं, ओवरफ्लो पाइप कहते हैं। अतिरिक्त प्रदान किए गए पाइप को हम लोग क्या कहते हैं, ओवरफ्लो पाइप कहते हैं। तो अब बताइए आपके यहाँ से डाउट्स क्लियर हुए कि नहीं? एक्स्ट्रा फ्यूल को वापस भेजना बिल्कुल सही है। एक्स्ट्रा फ्यूल सिलेबस बहुत जल्दी पूरा कर दूंगा यार, बहुत जल्दी पूरा कर दूंगा। टेक्निकल पार्ट में टाइम लग रहा है थोड़ा सा, बाकी जो आपका नॉन टेक्निकल पार्ट है उसमें तो सब चीज़ें पीडीएफ वगैरह से ही ज़्यादा बतानी रहेंगी, क्योंकि उसमें आपको कुछ समझाना नहीं है। धारा मैं आपको मेन मेन बता दूंगा, याद आपको करना रहेगा। साइन मैं आपको दिखा के बता दूंगा, याद आपको करना रहेगा। लेकिन ये थोड़ी ऐसी चीज़ें हैं कि समझाने वाली चीज़ें हैं, तो समझाने में समय लगता है, ठीक है। बाकी चीज़ों में समय कम लगेगा, बहुत जल्दी आपका जो कोर्स है वो खत्म कर दूंगा। अब आज की वीडियो कैसी लगी एक बार ये जरूर बता दीजिए, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ कि भैया अगर आप यहाँ पे Delhi Police Driver की तैयारी कर रहे हैं, फॉर्म आपने भर रखा है, तो एक बार क्लास से जरूर जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को बेहतर कर लीजिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।